हेलो फ्रेंड्स, आज हम बनाएँगे 10 मिनट वाली सब्जी की रेसिपी। आप देख सकते हो एकदम बढ़िया बनी है ये हमारी सब्जी और ये बनाना एकदम आसान है। इसे आप 10 मिनट में बना के रेडी कर सकते हो और ये एकदम चटपटी बनती है, खट्टी मीठी लगती है और ये सब्जी आप किसी के भी साथ सर्व कर सकते हो। तो चलिए आज की रेसिपी शुरू करते हैं। और हाँ फ्रेंड्स, रेसिपी अच्छी लगे तो वीडियो लाइक से जरूर कर दीजिएगा। तो ये सब्जी बनाने के लिए मैंने यहाँ पे आम ली है। यहाँ पे मैंने छोटी वाली जो खट्टी वाली आम आती है वो ली है। इसकी जगह आप कोई भी आम ले सकते हो। आपके यहाँ पे जो भी आम मिलती है वो आप ले सकते हो। यहाँ पे हमें कच्ची ही आम चाहिए। तो मैंने इसे अच्छी तरह से धो लिया था और इसे इसे बड़े-बड़े टुकड़ों में कट कर लिया है। इसकी जगह आप जो भी आम ले रहे हो आप देख लीजिएगा कि अंदर वो हार्ड वाला पार्ट ना हो, ताकि आप इसे खाने में आसानी रहे। अगर जो आप हार्ड वाला पार्ट हो तो इसे निकाल दीजिएगा, फिर इसे बड़े-बड़े टुकड़ों में काट लीजिएगा। आपको जितनी भी सब्जी बनानी हो उतनी आप आम ले सकते हो, पर याद रखिएगा कि यहाँ पे हमें खट्टी वाली आम चाहिए, हमें यहाँ पे कच्ची वाली ही आम चाहिए, पकी हुई आम नहीं चाहिए। तो आप देख सकते हो मैंने यहाँ पे चार जो आम ली थी उसके बड़े-बड़े टुकड़े करके रेडी कर लिए हैं। अब हम इसे पकाएंगे। तो मैंने इसके लिए एक पैन में दो चम्मच जितना Oil गरम करने के लिए रखा है। तो गैस की फ्लेम एकदम स्लो कर दीजिएगा और इसमें आधी छोटी चम्मच राई, आधी छोटी चम्मच जीरा, आधी छोटी चम्मच मेथी के दाने और एक छोटी चम्मच यहाँ पे कलौंजी के बीज लेंगे। आपको यहाँ पे कलौंजी के बीज ना मिले तो आप इसकी जगह काले वाले तिल आते हैं वो भी ले सकते हो। और इसे अच्छी तरह से हम भून लेंगे। ये भून जाए फिर हम इसमें थोड़ी सी Hing डालेंगे और साथ में हमने जो केरी के टुकड़े करके रखे थे वो डाल देंगे और इसे एक बार मिला लेंगे ताकि हमारा जो मसाला है वो जल ना जाए। अब हम इसमें नमक डालेंगे और एक बार फिर से मिक्स कर लेंगे। मिक्स करने के बाद हम इसे ढक के सात से आठ मिनट तक इसे पकने के लिए रख देंगे। सात से आठ मिनट के बाद आप देख सकते हो हमारी केरी पक के रेडी हो चुके हैं। अगर आपको इतनी गली हुई सब्जी नहीं बनानी है तो आप इसे पाँच से छः मिनट तक भी पकने रख सकते हो। आपको इसे स्लो फ्लेम पे पकनाना है। अब हम इसमें गुड़ डालेंगे। तो मैंने यहाँ पे आधा कप जितना गुड़ लिया है। यहाँ पे आपको आम जितनी खट्टी हो उतना ही गुड़ का यूज करना है। साथ में एक बड़ी चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च या फिर आप जितनी तीखी खाना चाहो सब्जी उतनी लाल मिर्च डाल सकते हो और एक चौथाई चम्मच जितनी हल्दी डाल दीजिएगा और इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लीजिएगा। यहाँ पे हम दूसरे मसाले नहीं डालेंगे, बस हम इतने ही मसाले से ये सब्जी बनाएंगे और ये सब्जी बहुत बढ़िया बनती है, तो आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा। और इसे ढक के दो से तीन मिनट तक हम इसे पकने देंगे।
तो आप देख सकते हो हमारी सब्ज़ी बनके रेडी हो चुकी है। हमें यहाँ से ज़्यादा नहीं पकाना है, दो से तीन मिनट तक ही इसे गुड़ को साथ पकाना है। ये गुड़ ठंडा होगा फिर भी ये गाढ़ा हो जाएगा, तो हमें इसे ज़्यादा नहीं पकाना है। तो हमारी सब्ज़ी बनके रेडी हो चुकी है। ठंडा हो जाने के बाद आप इसे फ्रिज में आठ से दस दिन तक रख सकते हो या फिर आप इसे बाहर दो से तीन दिन तक रख सकते हो। और ये खाने में बहुत ही बढ़िया बनती है। आप इसे किसी के भी साथ पूरी, पराठा, रोटी सबके साथ सर्व कर सकते हो। और आप ये रेसिपी कहाँ से देख रहे हो वो भी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, ताकि मुझे भी पता चले कि मेरे व्यूअर्स कहाँ से मुझे देख रहे हैं। साथ में रेसिपी अच्छी लगी हो तो कमेंट भी ज़रूर कीजिएगा और वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कर दीजिएगा। इंस्टाग्राम और फेसबुक पर फॉलो ज़रूर कर दीजिएगा। तो आप एंजॉय कीजिए ये आम की खट्टी मीठी लौंजी। हम मिलेंगे मिलेंगे नेक्स्ट रेसिपी के साथ। तब तक के लिए bye bye, see you, take care.